स्वागत है आप सभी का विजय निर्देश नियूज में लोगों को काफी तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में अब दिल्ली के लोगों ने बड़ी बड़ी चनौतियों को स्विकार किया और उनको चैलेंज को स्विकार करके जीता है तो मैं समझता हूं कि हम सब लोग मिलके इस अर्थविवस्था की चुनौती को भी हम लोग जीतेंगे आज एक कैबिनेट मीटिंग अभी थोड़ी देर पहले हुई थी हमारी उसमें एक महत्वपून निर्ने लिया गया है जो मैं समझता हूं कि दिल्ली की अर्थविवस्थ को आगे ले जाने में महत्वपून कदम होगा दिल्ली में डीजल के दाम काफी ज्यादा थे अभी तक दिल्ली में डीजल अभी 82 रुपए कल का जो दिल्ली में डीजल का रेट है वो 82 रुपए था आज दिल्ली की कैबिनेट ने निर्ने लिया है कि दिल्ली में डीजल के उपर और डीजल के उपर वैट के रेट 30 प्रतिशत से घटा के 16.75 परसेंट कर दिये जाएंगे तो काफी बड़ी रिडक्शन की जा रही है इससे दिल्ली में डीजल के दाम आठ रुपए 36 पैसे प्रति लीटर कम हो जाएंगे तो जो डीजल कल 82 रुपए का मिल रहा था वो डीजल अब 73 रुपए 64 पैसे का मिलेगा बहुत सारे इंडस्ट्री से बहुत सारे व्यपारियों से लोगों से ये डिमांड आ रही थी कि डीजल के ज्यादा रेट की वज़े से सब को तकलीफ हो रही है लोगों के बजट पे असर पढ़ रहा है व्यपारियों को तकलीफ है इंडस्ट्री को तकलीफ है मैं समझता हूँ कि इस निर्ने से दिल्ली की अर्थ विवस्था को एक पुश्च देने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी पिछले एक हफते से हम लोग दिल्ली की अर्थ विवस्था को बढ़ाने के लिए कई सारे कदम उठा रहे हैं सोंवार को मैंने ऐलाम किया था कि रेडी पट्री वालों को काफी तकलीफ हो रही है रेडी पट्री वालों को अलाओ किया गया कि वो अपना काम शुरू करें एक जॉब्स पोर्टल शुरू किया गया जहां पर बहुत सारे ऐसे व्यापारी हैं बहुत सारे ऐसे इंडस्ट्र लिस्ट्स हैं जिनके काम करने वाले लोग कोरोना के दुरान फैक्टरी बंद होने से दुकान बंद होने से अपने अपने गाउं चले गए और अभी लौट के नहीं आये दीरे दीरे आ रहा हैं लोग तो उनको काम करने वालों की कमी हो रही है ऐसे बहुत सारे लोग है जो का काम लेना चाहते हैं उनको मिलाने के लिए अभी हमने दो-तीन दिन पहले जॉब्स पोर्टल शुरू किया था उसमें इतना जबरदस्त रिस्पॉंस आ रहा है और मैं मुझे बड़ी खुशी है मैंने तो सोचा भी नहीं था अभी जॉब्स पोर्टल एनॉंस किये हुए तीन नौकरियां इसमें एडवर्टाइज की गई है 2,4,785 नौकरियां इसमें आई है अभी तक और 3,22,865 लोगों ने नौकरी के लिए अपलाई किया है तो जैसे मैं कल एक TV चैनल पे देख रहा था एक जीन्स बनाने की किसी की फैक्टरी है उसने बताया कि जी मेरे 35 काम करने वाले लोग होते थे अब केवल 3 बचे हैं बाकि सब चले गए और बोला मुझे लोग नहीं मिल रहे थे इसलिए मैं फैक्टरी शूरू नहीं कर पा रहा था लेकिन जब से जॉब्स पोर्टल आया है बोला उसमें मैंने इसको डाला कि मिरे को 35 मिचे और बोला मिरे को 190 से ज करता हूं कि आईए सब लोग मिलके दिल्ली की अर्थ विवस्था को फिर से एक बर पट्रे पे लाते हैं, मैं सभी दुकान वालों से अपील करता हूं व्यापारियों से अपील करता हूं कि अपनी अपने दुकाने, खोले और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेν करके रखें औ और मास्क पहन के रखें, लेकिन अब अपना काम काज हम सब लोग शुरू करते हैं, इंडस्टि वाले इंडस्टि खोलें, और आने वाले दिनों के अंदर मैं इंडस्टि के लोगों से, व्यापारियों से बड़ी संख्या में मिलने जा रहा हूँ, जूम कॉल के जरिए, वी समस्या होगे उन सभी समस्याओं को ठीक करने के कोशिश करेंगे नमस्कार